लक्ष्मन जी की मृत्यू की खबर सुनकर क्यों हसने लगी? उनकी पत्नी उर्मिला, जै श्री राम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल सिस्टम ठाकुर यू के 18 में. दोस्तों, आज की कथा बड़ी रोचक है, जिसे हमने रामायन से लिया है, तो आज आएं, ध्यान से सुनते हुए वीडियो को पूरा देखते हैं दोस्तों. आपको यह तो पता ही है कि रामायन काल में भगवान श्री राम का 14 वर्ष का वनवास हुआ था, तो उनकी पत्नी माता सीता सहज ही वनवास को जाना स्विकार कर लिया था. परन्तु बच्पन से ही बड़े भाई को सेवा में रहने वाले लक्ष्मन जी कैसे भला राम जी से दूर हो जाते? लक्ष्मन जी ने माता सुमित्रा से तो आग्या ले लिया था, परन्तु पत्नी उर्मिला के कक्ष की ओर बढ़ रहे थे, परन्तु वह मन में यह सोचते हुए जा रहे थे, कि माता से तो आग्या ले लिया है. पर उर्मिला से मैं कैसे आग्या लूँगा? मैं कैसे उसे समझाऊँगा? मैं उससे क्या कहूँगा? यदि बिना बताये जाऊंगा, तो वह रो रोकर अपनी जान दे देगी. और यदि बताया, तो साथ जाने के लिए जिद्द करेगी और रोएगी. यदि सीता जी अपने पती के साथ जा सकती है तो मैं क्यों नहीं जा सकती यही सोच विचार करके लक्षमन जी जैसे ही अपनी पत्नी के कक्ष की ओर पहुँचे तो देखा उर्मिला आरती की थाली लेकर बाहर खड़ी उनकी प्रतीक्षा कर रही थी जब लक्षमन जी उनके पास पहुँचे तो उर्मिला बोली आप मेरी चिंता छोड़ दें जो प्रभु की सेवा में वन को जाए तो मैं उसे रोकूंगी नहीं मेरे कारण आपकी सेवा में कोई बाधा नहीं आए इसलिए साथ जाने की जिद भी नहीं करूंगी दोस्तों लक्षमन जी को कहने में संकोच हो रहा था परंतु उनके कुछ कहने से पहले ही उर्मिला जी ने उनका संकोच दूर कर दिया वास्तव में यही पत्नी का धर्म है पति संकोच में पड़े उससे पहले ही पत्नी को उसके मन की बात जानकर उससे संकोच से बाहर निकाल दे पत्नी का इतना त्याग और प्रेम देखकर लक्षमन जी रो पड़े तो उर्मिला जी ने दीपक जलाया और विनती कर कहा मेरे नाथ इस आज को कभी बुझने नहीं देना लक्षमन जी तो वहां से चले गए लेकिन 14 वर्षों तक उर्मिला एक तपस्विनी की भानती कठोर तप करती रही वन में भैया भाभी की सेवा में लक्षमन जी कभी सोय नहीं परंतु उर्मिला ने कभी भी अपने महलों के द्वार बंद नहीं किये वह सारी सारी रात जाग जाग कर उसे दीपक की लौ को बुझने नहीं देती थी मेघनाथ से युध करते हुए जब लक्षमन जी को शक्ती लग जाती है और हनुमान जी उनके लिए संजीवनी बूटी लेने गए थे तो उधर से जब पहाड लेकर लोट रहे थे तब बीच में उन्हें अयोध्या में भारत जी ने शैतान समझ कर उन पर बाण चला दिया और हनुमान जी को नीचे गिरा दिया और जब होश आया और होश आने के बाद हनुमान जी ने भारत से सारी कहानी बता दी कि रावन पुत्र मेगनाथ ने लक्षमन जी पर विरहागिन शक्तियों का प्रयोग किया है इसलिए लक्षमन जी के प्राण संकट में हैं मैं उनके लिए संजीवनी बूटी लेने आया था जब यह बात माता कौशल्या ने सुनी तब उन्होंने कहा है हनुमान राम से जाकर कहना लक्षमन के बिना अयोध्या में पैर भी ना रखें श्री राम वन में ही रहें तभी यह बात माता सुमित्रा ने सुनी, तो सुमित्रा कहती है कि हनुमान राम से कहना कोई बात नहीं. अब भी मेरा दूसरा पुत्र शत्रुग्ण मेरे पास है, मैं उसे भी वन में भेज दूंगी. यह मेरी दोनों पुत्र राम की सेवा के लिए ही तो जन्मे हैं. माता का ऐसा प्रेम देखकर हनुमान जी की आँखों से आँसु रुक नहीं रहे थे. परन्तु जब उन्होंने उर्मिला जी को देखा, तो वह सोचने लगे. यह क्यों एकदम शान्त और प्रसन्न खड़ी हैं? क्या इन्हें अपने पती के प्राणों की कोई चिंता नहीं? वास्तव में जब उर्मिला जी ने यह सुना कि उनके पती के प्राण संकट में है, तो वह खड़ी होकर हंस रही थी. तो हनुमान जी ने पूछा, है देवी, आपका इतना प्रशन्सा का कारण क्या है? आपके पती के प्राण संकट में है? सूर्य उदय होते ही, सूर्य कल क दीपक बुझ जाएगा. उर्मिला जी का उत्तर सुनकर, तीनों लोकों का प्राणी कोई भी हो, वंदना किये बिना नहीं रह सकता है. उर्मिला जी कहने लगी, है हनुमान जी, मुझे भला किस बात की चिंता, और मैं क्यों चिंता करूँ? मेरा दीपक अभी संकट में नही क्योंकि आपके वहां पहुँचने बिना सूर्य उदय हो नहीं सकता. आपने कहा कि प्रभु श्री राम मेरे पती के अपने गोद में लिए बैठे हैं. जो श्री राम हरी भगवान राम की गोद में लेटा हो, उसे काल भी छू नहीं सकता, या तो वो दोनों लोगों की ली गई हो तो थोड़ा विश्राम ज्यादा हो गया है. और वह उठ जाएंगे और शक्ती मेरे पती को नहीं लगी है. शक्ती तो श्री राम जी को लगी है. मेरे पती की हर सांस में श्री राम है. धड़कन में श्री राम है. हर जगह रोम रोम में श्री राम है. उनके खून की निश्चिन्त होकर जाये सूर्य उदय नहीं होगा बात तो मैं सूर्य में इतनी शक्ति ही नहीं थी कि लक्ष्मन जी के जागने से पहले उदित हो जाए मैं एक पतिवर्ता तपस्विनी का तप उनके सामने खड़ा है और मेघनाथ ने लक्ष्मन जी को नहीं मारा था अयोध्या में बैठी एक तप बनी उर्मिला ने मारा था धन्य है वहपत्निया जिन्होंने अपने पति के याद में ऐसे हजारों वर्ष तक जीवन बिता दिया कहते हैं रामराज जी की नीव राजा जनक की बेटियां ही थी कभी सीता तो कभी उर्मिला भगवान राम ने तो केवल रामराज्य में कलश स्थापित किया था परन्तु रामराज्य इन सब के समर्पन त्याग और बलिदान से ही आया था दोस्तों यह कथा यहीं तक थी यह कथा आपको कैसी लगी आप कमेंट करके अवश्य बताएं और दोस्तों हमारे आने वाली वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें धन्यवाद दोस्तों जै श्री राम, जै हिंद, जै भारत